Hello friends, welcome to my Studyfit channel. दोस्तों, जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं TGT, PGT, KVS, NVS, LT के Physical Education के कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। एंड दोस्तों, ये सीरीज नंबर 23 है। दोस्तों, यदि आप TGT, PGT, LT की तैयारी कर रहे हैं, KVS, NVS की तैयारी कर रहे हैं, तो इन सब के सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी वीडियोज मेरे चैनल पे उपलब्ध हैं, आप उन सभी वीडियोज को वॉच कर सकते हैं। एंड जो MCQ questions previous year का चल रहा है, डेली बेसिस पे चल रहा है, उसे आप डेली बेसिस पे ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का सीरीज स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 1 है, जब एक ढांचे का एक हिस्सा फट जाता है परंतु शरीर के साथ जुड़ा रहता है तो वह क्या कहलाता है? तो दोस्तों, इसका सही आंसर है एवल्जन। यानी कि जब ये ढांचे का एक हिस्सा फट जाता है परंतु शरीर के साथ जुड़ा रहता है तो वह एवल्जन फ्रैक्चर कहलाता है। प्रायः ऐसी स्थिति स्नायु यानी कि लिगामेंट पर बाहरी बलों के कारण, शरीर के बाहरी बलों के कारण या कंडरा जो टेंडन होता है पर पेशी संकुचन के कारण उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्लेष पुटी में सूजन अथवा छोटी झिल्ली जिसमें तरल पदार्थ हो उसको जाना जाता है। इसका सही जवाब है बर्साइटिस। दोस्तों, बर्साइटिस या श्लेष पुटी या सूजन अथवा छोटी झिल्ली जिसमें तरल पदार्थ हो, इसका दूसरा अर्थ जोड़ों पर तरल भरी थैलियों में सूजन के नाम से जाना जाता है। टेनोसाइनोवाइटिस कंडरा एवं उसके आवरण की सूजन है। स्प्रेन का शाब्दिक अर्थ मोच अथवा मरोड़ होता है दोस्तों, एंड स्प्रेन से लिगामेंट प्रभावित होता है। दो तीन चोटें हैं दोस्तों जो आपके एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाते हैं। एक स्प्रेन, स्ट्रेन, स्प्रेन लिगामेंट्स की चोट होती है एंड स्ट्रेन मसल्स एवं कंडरा यानी टेंडन की चोट होती है। जितने भी चोटें हैं दोस्तों उन सब के बारे में मैं वीडियो बना चुकी हूँ। उन सब वीडियोज को आप वॉच करके देखेंगे तो आपको क्वेश्चंस बहुत ही जल्द समझ में आ जाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा पर्वत रोग के लिए सबसे अच्छा इलाज है? तो दोस्तों बता दें कि पर्वत पर यानी जितनी ऊंचाई पर आप जाएंगे ऑक्सीजन लेवल वहां पे कम होगा, तो कौन पर्वत रोग के लिए सबसे अच्छा इलाज है? तो पर, जब ऑक्सीजन कम है वहां पाया जाता है तो ऑक्सीजन की आपूर्ति ही सबसे अच्छा इलाज होगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, ऑक्सीजन की तत्काल आपूर्ति पर्वत रोग के लिए सबसे अच्छा इलाज होगा। सबसे अच्छा सटीक इलाज यही है, ऑक्सीजन की तत्काल आपूर्ति। दोस्तों पर्वतारोहियों द्वारा अधिक पर्वतीय ऊंचाई पर जाने के कारण व्यक्ति का रक्तचाप बढ़ जाता है तथा नाड़ी, नाड़ी दर में भी वृद्धि हो जाती है, जिसके कारण व्यक्ति को तत्काल ऑक्सीजन की आपूर्ति की जानी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्प्रेन टखने की चोट में किस परिस्थिति में चोट को ठीक करने के उपाय के रूप में कंट्रास्ट बाथ देना चाहिए? क्वेश्चन क्या कह रहा है कि स्प्रेन, स्प्रेन टखने की चोट में, स्प्रेन चोट किसे कहते हैं दोस्तों? स्प्रेन जो मोच हो जाता है जोड़ों पर, लिगामेंट्स के अधिक खींच जाने को हम स्प्रेन कहते हैं। तो वही स्प्रेन जब टखने में हो जाए, पैर के टखने में, तो किस परिस्थिति में चोट को ठीक, इस परिस्थिति में चोट को ठीक करने के उपाय के रूप में कंट्रास्ट बाथ देना चाहिए। कंट्रास्ट बाथ जितने भी फिजियोथेरेपी, पुनर्वास, रिहेबिलिटेशन है दोस्तों, इसके बारे में बता चुकी हूँ, तो उन सब वीडियो को आप देख लीजिएगा, तो ये सब क्वेश्चन आपके लिए आसान हो जाएंगे। तो कंट्रास्ट बाथ होता क्या है दोस्तों, इसमें ठंडा और गर्म पानी का प्रयोग किया जाता है इसके इलाज के लिए। तो इसमें क्वेश्चंस के अनुसार चलते हैं कि स्प्रेन टखने की चोट में, यानी टखने में जब स्प्रेन हो जाए उस परिस्थिति में चोट को ठीक करने के लिए कंट्रास्ट बाथ का क्या उपाय देना चाहिए। तो इसमें ऑप्शन है केवल जब सूजन स्टेबल हो जाए, जब सूजन खत्म हो जाए, चोट लगने के तुरंत बाद, प्रभावित क्षेत्र पर दबाव डालने के बाद। इसका सही आंसर है दोस्तों केवल जब सूजन स्टेबल हो जाए तब कंट्रास्ट बाथ देना चाहिए। दोस्तों ये एक और बात जानना चाहिए, सबसे पहले तो ये इससे सूजन कम होता है और दर्द से आराम मिलता है। इसका प्रयोग कैसे किया जाता है दोस्तों कंट्रास्ट बाथ का, कि एक टब में गर्म पानी रख लेते हैं, एक टब में ठंडा पानी, और इसमें प्रयोग करने वाली सबसे पहली वस्तु होती है ठंडा पानी। ये भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चंस कई बार ऐसे पूछा है कि कंट्रास्ट बाथ में प्रयोग की जाने वाली प्रथम वस्तु कौन होती है, तो वह ठंडा पानी होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खून के रिसाव को नियंत्रित करने के लिए सबसे प्रभावी तरीका क्या है? तो दोस्तों, खून जब आपका रिसाव यानी बह रहा है तो सबसे प्रभावी तरीका क्या होगा? तो option number B correct answer, घाव पर प्रत्यक्ष रूप से दबाव डालना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस शारीरिक विद्वान का नाम जिसने स्वास्थ्य को चलायमान प्रक्रिया समझा और इसको परिभाषित किया कि जीवन की गुणवत्ता वह है जो किसी व्यक्ति को अच्छे से रखना और बेहतर सेवा के लिए सक्षम बनाता है। तो इस बात को किसने कहा है दोस्तों? जे एफ विलियम ने इस बात को कहा है। स्वास्थ्य को चलायमान प्रक्रिया समझा है और जीवन की गुणवत्ता के बारे में बात कहे हैं, कैसे वो बेहतर सेवा के लिए सक्षम बनाता है एक व्यक्ति को। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा कि यह परिभाषा जे एफ विलियम्स ने दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन परंपरा से सूर्य नमस्कार है। सूर्य भगवान की प्रार्थना, कि अष्टांग योग का भाग, कि वैदिक प्रार्थना, कि व्यवस्थित शारीरिक व्यायाम। क्या है सूर्य नमस्कार प्राचीन परंपरा से? तो यह व्यवस्थित शारीरिक व्यायाम है दोस्तों। सूर्य नमस्कार एक पूर्ण यौगिक अथवा व्यवस्थित शारीरिक व्यायाम है। इसमें बारह आसन विभिन्न चरणों में संपन्न किए जाते हैं। कितने आसन होते हैं? बारह। इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी परीक्षण का नाम उसमें किस आधार पर कार्य करता है? जैसे कि दोस्तों, परीक्षण के मूल्यांकन की कसौटी यानी क्राइटेरियन फॉर टेस्ट इवैल्यूएशन को तीन भागों में बांटा गया है, वैज्ञानिक प्रमाणिकता, प्रशासनिक व्यवहारिकता एंड शैक्षिक प्रयोग। उसमें से वैज्ञानिक प्रमाणिकता में आपका reliability, validity, objectivity, norms and standard आता है। तो जो नॉर्म्स होता है वह इसमें स्तर निर्धारित किया जाता है कि इस आयु वर्ग के लिए इतना और इस आयु वर्ग के लिए इतना स्टैंडर्ड लाना या इतना कार्य क्षमता उसका होता है, तो उस स्टैंडर्ड के अनुसार उसका मूल्यांकन पद्धति रखा जाता है। तो इसमें विशेष रूप से उसके उम्र, लिंग और वर्ग को ध्यान में रखा जाता है। जब परीक्षण मापन मूल्यांकन का वीडियोज बनाऊंगी दोस्तों, उसमें पूरी डिटेल से बताऊंगी कि रिलायबिलिटी क्या है, वैलिडिटी क्या है, ऑब्जेक्टिविटी क्या है, नॉर्म्स एंड स्टैंडर्ड्स के बारे में।
तो दोस्तों, किसी परीक्षण के नॉर्म या मापदंड उम्र, लिंग या वर्ग के आधार पर निर्धारित किए जाते हैं, क्योंकि एक समान आयु वर्ग तथा लिंग में लिंग में शारीरिक फिटनेस, फिजिकल फिटनेस तथा कार्यशक्ति में समरूपता पाए जाने की संभावना अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से एक संक्रामक रोग को नाम दे। निम्न में से एक संक्रामक रोग का नाम दें। हैजा, मधुमेह, कैंसर, उच्च रक्तचाप। दोस्तों, इसमें कैंसर, उच्च रक्तचाप, मधुमेह तीनों संक्रामक रोग नहीं है। Option number A correct answer हैजा एक संक्रामक रोग है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि संक्रामक रोग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से फैलते हैं। ये बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ, कवक आदि से फैलता है एंड हवा, पानी, जल, दूषित भोजन आदि से फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यायाम के दौरान मांसपेशी में या तंत्रिका कोशिका में विद्युतीय क्रिया उत्पन्न हो जाती है जो कहलाती है action potential. Option number C correct answer. कि व्यायाम के दौरान जब हम एक्सरसाइज करते हैं उस समय हमारे मांसपेशी या तंत्रिका कोशिका यानी जो न्यूरॉन्स होते हैं मस्तिष्क में, उसमें विद्युतीय क्रिया उत्पन्न हो जाती है, तो उसे हम एक्शन पोटेंशियल बोला जाता है। ठीक है, क्योंकि व्यायाम के दौरान जो मांसपेशी या तंत्रिका कोशिका में उत्पन्न विद्युतीय क्रिया एक्शन पोटेंशियल कहलाती है, जो न्यूरॉन्स और न्यूरॉन्स से लेकर मांसपेशियों के तंतुओं के बीच संदेश पहुंचाने के लिए प्रयुक्त होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नियमित व्यायाम हमारे रक्त में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को किस तरह प्रभावित करता है? यह क्या करता है दोस्तों, जब हम नियमित व्यायाम करते हैं तो रक्त में जो कोलेस्ट्रॉल की मात्रा होता है उसको कैसे प्रभावित करता है? तो नियमित व्यायाम करने से option number D correct answer है, एचडीएल की मात्रा को बढ़ाता है तथा एलडीएल की मात्रा को कम करता है। एचडीएल का फुल फॉर्म होता है high density lipoprotein and LDL का फुल फॉर्म है लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन। एचडीएल अच्छा कोलेस्ट्रॉल होता है और एलडीएल खराब कोलेस्ट्रॉल होता है। एचडीएल की मात्रा बढ़ाता है, यानी अच्छे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ाता है एंड एलडीएल की मात्रा कम करता है, यानी बुरे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को यह कम करता है जब हम नियमित व्यायाम करते हैं। तो नियमित व्यायाम करने से हमारे शरीर के रक्त में कोलेस्ट्रॉल के स्तर में कमी आ जाती है। कोलेस्ट्रॉल हमारे शरीर के लिए बहुत घातक होता है दोस्तों। रक्त में कोलेस्ट्रॉल के स्तर का सीधा संबंध रक्त दबाव यानी ब्लड प्रेशर से होता है। इसलिए ब्लड प्रेशर के रोगियों को हल्के व्यायाम नियमित रूप से कराए जाते हैं ताकि उनके रक्त में कोलेस्ट्रॉल के स्तर में कमी की जा सके एवं उनका ब्लड प्रेशर से बचाव हो सके। वास्तव में व्यायाम का कोलेस्ट्रॉल पर दो तरफा प्रभाव पड़ता है। प्रथम व्यायाम एलडीएल के स्तर को कम करता है तथा दूसरे एचडीएल के स्तर को में वृद्धि करता है। इसका अर्थ यह है कि व्यायाम खराब कोलेस्ट्रॉल को कम तथा अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वास्थ्य एवं व्यायाम वैज्ञानिकों के अनुसार स्वस्थ रखने रहने के लिए कम से कम कठिन व्यायाम कितना करना चाहिए? स्वास्थ्य एवं व्यायाम वैज्ञानिकों के अनुसार स्वस्थ रहने के लिए कम से कम कितना कितना कठिन व्यायाम करना चाहिए? तो इसका सही आंसर है कि आधे घंटे रोज, यानी आधे घंटे एक दिन में और सप्ताह में तीन दिन हमको व्यायाम करना चाहिए। स्वस्थ रहने के लिए कम से कम कितना कठिन व्यायाम करना चाहिए? आधा घंटा रोज, यानी एक दिन में आधा घंटा और सप्ताह में कम से कम तीन दिन आपको जरूर करना चाहिए व्यायाम। शरीर में सभी अंगों में उचित रक्त संचार बना रहे, बने रहना बहुत आवश्यक होता है, क्योंकि शरीर की प्रत्येक कोशिका में निरंतर ऊर्जा क्षय होता रहता है। अतः पुनः ऊर्जा निर्माण के लिए कोशिकाओं को निरंतर ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है। नियमित आधे घंटे के व्यायाम से शरीर में रक्त संचार संबंधी रुकावटें जो होती हैं वो दूर होती रहती हैं और रक्त जो कि ऑक्सीजन का वाहक होता है, शरीर के प्रत्येक अंग की कोशिका को ऑक्सीजन की आपूर्ति सुगमता से करता है। जो रक्त में हीमोग्लोबिन होता है वह फेफड़े से ऑक्सीजन को ग्रहण करके समस्त शरीर में कोशिकाओं में ऑक्सीजन की आपूर्ति करता है। इसलिए हीमोग्लोबिन को ऑक्सीजन को वाहक या परिवहन कहा जाता है, जिससे शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा रहता है। इसलिए कम से कम आधा घंटा एक दिन में और सप्ताह में तीन दिन का कठिन व्यायाम शरीर को स्वस्थ रखने के लिए सहायक होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए मनुष्य को प्रतिदिन कम से कम कितने समय व्यायाम करना चाहिए? तो इसका सही आंसर है तीस मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छे स्वास्थ्य के लिए किस प्रकार का व्यायाम आवश्यक है? तो हल्का कि भारी कि मध्यम प्रकार का कि नियमित? तो दोस्तों अच्छे स्वास्थ्य के लिए नियमित व्यायाम का होना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि हल्का, भारी या मध्यम प्रकार का व्यायाम व्यक्ति अपनी अपनी क्षमता के अनुसार करते हैं, लेकिन यदि व्यायाम नियमित न किया जाए तो उनका कोई भी विशेष लाभ नहीं होता है, इसलिए नियमित रूप से करना चाहिए। इसी प्रकार कोई भी चीज दोस्तों यदि नियमित आप नहीं कर रहे हैं तो उसका कोई भी विशेष लाभ नहीं पड़ता है। यदि आप पढ़ भी रहे हैं, एक दिन पढ़ के दस दिन नहीं पढ़ेंगे, एक दिन बहुत पढ़ लेंगे, दस दिन नहीं पढ़ेंगे तो कोई फायदा नहीं होने वाला है। इसलिए नियमित रूप से भले ही दो चार घंटा ही पढ़िए, लेकिन नियमित रूप से पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिद्धांत और व्यवहार में, सिद्धांत और व्यवहार में वक्ष यानी चेस्ट का सही मापन लेना चाहिए। कब लेना चाहिए? सामान्य हृदय के अंत, सामान्य श्वसन के अंत में कि जोर से श्वास निष्कासन के बाद, कि सामान्य श्वसन के समय, कि सामान्य श्वसन की शुरुआत में। तो दोस्तों यह सामान्य श्वसन के अंत में सिद्धांत और व्यवहार में वक्ष का सही मापन लेना चाहिए। कब? सामान्य श्वसन के अंत में। Option number A correct answer, क्योंकि वह वक्ष की वास्तविक स्थिति होती है
जो शारीरिक विकास की स्थिति स्पष्ट करती है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही और नेक्स्ट वीडियो में होगा। आई होप कि दोस्तों प्रत्येक क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों वीडियो को ऐसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए एंड ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे डेली बेसिस पर आपके लिए मैं वीडियोज लाती रहूं। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।